Dear students, इस मॉड्यूल में हम डिस्कस करेंगे Chinese liver fluke के बारे में। इस Chinese liver fluke का zoological name है क्लोनोरिकस साइनेंसिस। अब ये जो Chinese liver fluke है ये कॉमन पैरासाइट्स है ह्यूमन बीइंग्स का एशिया रीजन में। इसके अलावा एक इसके बारे में इंटरेस्टिंग फीचर ये भी है कि तकरीबन 30 मिलियन पीपल जो हैं in Asian countries they have been infected by this liver fluke. और इसके अडल्ट्स जो हैं, क्योंकि ये लिवर फ्लूक है ऑब्वियसली लिवर के अंदर रहेंगे, यहाँ पर ये ब्लड के एपिथेलियल टिश्यूज़ को एज अ फूड इस्तेमाल करेंगे। और इसके अडल्ट्स जो हैं normally they are the adults जो हैं they release embryonated eggs into the common bile duct. अब इसके eggs they will leave the intestine और इंटेस्टाइन से फिर along with the faeces they are eliminated, और एलिमिनेट होने के बाद ये डिफरेंट लार्वल स्टेजेस में डेवलप करेंगे। सबसे पहले जो इसमें लार्वा बनेगा that is the miracidia larva. अब मायराकीडिया लार्वा जो है it is having cilia all along its body. ये फ्री स्विमिंग होगा। ये फ्री स्विमिंग होने के बाद इसके अंदर फर्दर लार्वल डेवलपमेंटल स्टेजेस आती रहेंगी। जो इसमें अगली लार्वल स्टेज है that is the sporocyst larva. अब स्पोरोसिस्ट जो है ये डेवलपमेंट के बाद रेडियल स्टेज में आ जाएगा। रेडियल स्टेज जो है this will develop into cercaria larva, और करकेरिया लार्वा जो है then it emerges into the water. अब करकेरिया यहाँ पर फ्री स्विमिंग करता रहेगा, मूव करता रहेगा टिल the time इसको कोई होस्ट नहीं मिलेगा। अब इस केस में जो होस्ट है that is a fish. ये करकेरिया लार्वा अपने आप को फिश के साथ, जो कि इसका सेकंड इंटरमीडिएट होस्ट है, उसके साथ कांटेक्ट करेगा। अब चूँकि ये सारे पैरासाइट्स हैं, पैरासाइट्स जो हैं ये होस्ट की बॉडी के साथ कांटेक्ट करते हैं, पेनिट्रेट करते हैं, और पेनिट्रेट होने के बाद ये एपिडर्मस के थ्रू एंटर होंगे। अब जब ये पैरासाइट बन जाएगा तो इसके अंदर जो ऑर्गन्स लॉस्ट हो जाएंगे उनमें सबसे पहले है टेल। टेल हमेशा फ्री फ्री ऑर्गेनिजम्स के लिए होती है जो कि पैरासाइट्स नहीं होते। जब ये पैरासाइट बन जाते हैं तो इनके अंदर कुछ स्ट्रक्चर वेल डेवलप्ड हो जाते हैं और कुछ स्ट्रक्चर जो है वो लॉस्ट हो जाते हैं। अब टेल इसमें वो स्ट्रक्चर है जो लॉस्ट हो जाएगा। और फिर इसकी क्योंकि ये इन्होंने होस्ट की बॉडी में रहना है तो वहाँ पे बाइल जूसेस होंगे। जूसेस आपको पता है उनका पीएच बहुत हाई होता है। पीएच हाई होता है तो इनके ख़त्म होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसलिए ये क्या करते हैं, अपनी बॉडी के गिर्द एक सिस्ट बना लेते हैं। सिस्ट एक थिक लेयर है जो कि इनकी बॉडी के ऊपर जो जूसेस हैं उनके पीएच का इफ़ेक्ट नहीं होने देती।
अब जो लार्वा है मेटाकर्केरिया लार्वा, इसके अंदर फिर फर्दर डेवलपमेंट का प्रोसेस जारी रहेगा। डेवलप होने के बाद metacercaria will develop into an adult form. अब ये अडल्ट जो है now it enters into the body of the human being. किस तरह से होगा कि आप घर में फ़िश ले आए, फ़िश लाने के बाद आपने उसको अच्छी तरह से पकाया नहीं, जिसको हम रॉ कुक्ड या पुअरली कुक्ड कहेंगे, और वो फ़िश के थ्रू ये ह्यूमन बॉडी में चला जाएगा। अब एशिया के वो कंट्रीज़ जो कि नियर सी हैं या जो उसके ऊपर साहिल समंदर के करीब करीब हैं, उन और लोगों के अंदर इस किस्म का फ्लूक उनकी बॉडी के अंदर इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। और इसके अंदर नाउ वहाँ के अलावा वेस्टर्न वर्ल्ड में भी इस फ्लूक की पॉपुलैरिटी जो है that is increasing day by day. और उसका मेन रीज़न क्या है? Poorly cooked food. अब इस डायग्राम से हम Chinese liver fluke क्लोनोरिकस साइनेंसिस के लाइफ साइकिल को मज़ीद एक्सप्लेन करेंगे। यहाँ पे आप देखें, ये इसके एग्स हैं, eggs are released, eggs will develop into miracidia larva, miracidia will develop into sporocyst larva. Sporocyst जो है यहाँ पे इसको एक इंटरमीडिएट होस्ट या स्नेल भी मिल सकता है। जब इंटरमीडिएट होस्ट के अंदर चले जाएंगे तो स्पोरोसिस्ट लार्वा जो है इसकी बॉडी में रहेंगे, पेनिट्रेट करेंगे और डेवलपमेंट करेंगे इनटू अनदर लार्वल स्टेज, जिसको हम कहेंगे रेडियाई लार्वा। अब redia larva will develop into another cercaria larva. अब करकेरिया लार्वा जो है ये फ्री स्विमिंग है, यहाँ पे इसको सेकंड इंटरमीडिएट होस्ट जो कि फिश है वो मिल जाएगा। अब ये फ़िश की बॉडी के अंदर एंटर हो जाएगा। बॉडी के अंदर एंटर होने के बाद it will lose its tail and will develop into another larval stage metacercaria. Metacercaria जो है this will again develop into another larva. अब इस फिश को once it is eaten by the human beings और अदर एनिमल्स, तो उसके फर्दर अडल्ट जो हैं वो बॉडी ह्यूमन बीइंग या दूसरे होस्ट में एंटर हो जाएंगे और वहाँ पर फिर जो है ये एग्स रिलीज़ होंगे। एग्स जो हैं then they are released outside the environment. तो यहाँ पे दो होस्ट के अंदर एक स्नेल, एक फ़िश और एक ह्यूमन बीइंग जो हैं इस Chinese liver fluke अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करता रहता है। और अगर इसके सिस्टम में आप देखें तो दो सिस्टम जो हैं they are quite evident. एक है इसका डाइजेस्टिव सिस्टम और दूसरा इसका वेल डेवलप्ड है रिप्रोडक्टिव सिस्टम। अब जो भी पैरासाइट्स होते हैं इनके अंदर reproductive system that is quite well developed, क्योंकि इन्होंने अपनी पॉपुलेशन को बॉडी के अंदर, होस्ट बॉडी के अंदर इंक्रीज़ करना होता है। और डाइजेस्टिव सिस्टम इसलिए कि इन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा होस्ट के जो न्यूट्रिएंट्स हैं उसको एब्जॉर्ब करना होता है। बाकी सिस्टम।
पैरासाइट्स के अंदर इतने वेल डेवलप्ड नहीं होते जितने डाइजेस्टिव और रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स अवेलेबल हैं। तो ये Chinese liver fluke, इसके लिए बेस्ट वे इसकी प्रोटेक्शन का ह्यूमन बींग्स में क्या है कि फूड जो है उसको प्रॉपरली कुक किया जाए, वरना इसकी इन्फेक्शन के चांसेस जो हैं ह्यूमन बॉडीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा है।